और PM होगी हमारी find out करने के लिए और QM हो जाएगी हमारी 5 cm क्योंकि हमने perpendicular draw के जो इसको 2 equal parts में divide कर रहा है हमने सारी values put कर दी तो देखे 10 का square 100 हो गया PM as it is रहेगा क्यों हमारे पास 5 है